आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ हलवाई जैसी परफेक्ट दानेदार besan ke laddu. अगर आपको भी besan ke laddu बनाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप एक बार मेरे तरीके से ये लड्डू बनाकर देखिएगा, आपके लड्डू एक बार में ही परफेक्ट बनेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आभा और आपके अपने चैनल Cook with Abha में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर चलिए शुरू करते हैं।
Besan ke laddu बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ाया और इसमें हम चार चम्मच घी डालेंगे। एक बार में हम सारा घी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा घी इसमें ऐड करते जाएंगे। अब हम इसमें दो कटोरी बेसन डालेंगे और इसे हमें भूनना है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए ही भूनेंगे, इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे ताकि नीचे से यह हमारा जले ना। थोड़ा सा बेसन भूनने में आपको टाइम लगेगा, लेकिन जितने अच्छे से आप बेसन भूनिएगा उतनी अच्छी हमारी लड्डू बनके तैयार होगी। और ये देखिए हमारा बेसन का हल्का कलर चेंज हो गया है। और इसे हमें इस तरह से दबाते हुए ही चलाना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े, कोई भी गुठलियाँ ना पड़े। अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड करेंगे। हमें एक से दो मिनट तक भूनना है, फिर एक चम्मच घी ऐड करेंगे, फिर एक से दो मिनट तक भूनेंगे, फिर घी ऐड करेंगे। इसमें हमें टोटल पंद्रह से बीस मिनट बेसन को भूनने में लगेगा। और इसमें हम बीच-बीच में एक एक चम्मच घी ऐड करेंगे। और ये देखिए अब हम इसमें एक चम्मच घी और ऐड करते हैं और इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अभी ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे बेसन हमारा भूनते रहेगा, भून जाएगा अच्छे से, वैसे हमारा ये हल्का सा गीला होने लगेगा। और ये देखिए हमारा बेसन अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें एक चम्मच घी और डालेंगे। टोटल हमने इसमें सात चम्मच घी डाला है, करीब आधा कटोरी घी है ये। और ये देखिए हमारी बेसन बहुत अच्छे से भुन गई है। किचन में इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। बेसन की यही पहचान है, जितनी अच्छे से बेसन आप भुनिएगा ना उतनी ही अच्छी हमारी खुशबू आएगी और इतनी अच्छी हमारे besan ke laddu बनके तैयार होंगे। और ये देखिए ये अब हल्का गीला हो गया, लेकिन इसे हमें ड्राई करना है, इसे लगातार चलाते रहेंगे, चलाते चलाते बिल्कुल थिक सा हो जाएगा। और ये देखिए हमारा थोड़ा सा थिक सा हो गया है। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम एक बाउल लेंगे और इसके अंदर हम इसको बेसन को डालेंगे। आप घर में कोई भी कप या कटोरी मेजरमेंट के लिए सेट कर लीजिए, आप उसी चीज़ों से सारी चीज़ों को मेजर कीजिए। मैंने दो कटोरी बेसन लिया था, उसी से आधा कटोरी घी लिया था और आधा कटोरी हम इसमें चीनी डालेंगे। और ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसे आठ से दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। याद रहे इसमें हल्का गर्म हो तभी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। और ये देखिए मैंने दस मिनट के लिए साइड रख दिया था। दस मिनट में यह हमारा ठंडा हो गया है, लेकिन अभी भी ये हल्का गर्म है। तब हम इसमें आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और आधा कटोरी हम इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे।
और इससे भी हम मिक्स कर लेंगे। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताई हूँ ताकि आपकी लड्डू एक बार में ही परफेक्ट बनेगी। आप एक बार इस तरीके से लड्डू बना के देखिएगा, आपकी लड्डू एक बार में ही परफेक्ट बन के तैयार होगी। और ये देखिए मैंने इसको चीनी को मिक्स कर लिया है। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से चीनी को मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब हम एक बॉल लेंगे इस तरह से और इसको इस तरह से हाथों से ऐसे बांधते हुए इसके लड्डू बनाएंगे। अब हम हथेलियों के बीच में ऐसे घुमाएंगे और बिल्कुल लड्डू शेप में इसे, और ये देखिए इस तरह से हम, ये देखिए हमारी लड्डू बनके तैयार है। कितनी मस्त बनी है ये। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं और एक और मैं लड्डू आपको बना के दिखाती हूँ। अब हम एक और बॉल लेंगे इस तरह से और इसे इस तरह से हाथों में इसे बांधते हुए इसके लड्डू बनाएंगे और इसको हम हथेलियों के बीच में ऐसे घुमाएंगे। और ये देखिए इस तरह से ये भी लड्डू बनके तैयार है। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए मैंने सारे लड्डू बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसे गार्निश करेंगे। गार्निश करने के लिए मैंने पिस्ता लिया है। एक एक पिस्ता से हम इसे गार्निश कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और ये देखिए हमारी मस्त सी बेसन की दानेदार लड्डू बनके तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अभी ये थोड़ा सा गीला है, लेकिन आप 10 मिनट के लिए इसे रख दीजिएगा। 10 मिनट में ये हमारा ड्राई हो जाएगा। और ये देखिए हमारी कितनी सॉफ्ट बनी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.